तो हम बात कर रहे थे शनि की महादशा के बारे में। वृषभ लग्न के विभिन्न भावों में जब शनि स्थित हो तो अपनी महादशा में शनि आपको किस प्रकार के रिजल्ट देते हैं। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सेवंथ हाउस की। अगर आपका वृषभ लग्न है और आपका वृषभ लग्न में शनि सप्तम भाव में स्थित है, ऐसे में शनि की महादशा आ जाने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। देखिए, अगर आपका वृषभ लग्न में सप्तम में शनि है तो वृश्चिक राशि में ऐसा शनि स्थित होगा और शनि की महादशा डिपेंड ये भी करता है कि आपको कौन से एज पीरियड में आती है। साथ साथ में आपका क्या मंगल का संबंध शनि से बन रहा है, आपके चार्ट में क्या शुक्र का संबंध शनि से बन रहा है, ये सब आपको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ हम अगर बात करें सबसे पहले तो सप्तम भाव का शनि है, ऐसे में मैरिड लाइफ को लेकर अक्सर कोई ना कोई समस्या चलती ही रहेगी शनि की दशा के दौरान। और इस दौरान आपको अक्सर विदेश यात्रा का मौका मिल सकता है, बहुत सारी छोटी यात्राओं का मौका भी मिल सकता है। इस दौरान अक्सर आप अपने आप को लेकर और अपने जीवन साथी को लेकर ही ज़्यादातर बिजी रहेंगे। शनि की दशा के दौरान इस बात की पॉसिबिलिटी भी बहुत ही ज़्यादा है कि आप किसी बिजनेस के लिए कोई प्लान करेंगे, बिजनेस करने का ट्राई करेंगे, बट आपको पार्टनरशिप उतना अच्छा सूट नहीं करेगा। शनि की दशा के दौरान आप अपने फैसलों में काफ़ी जिद्दी होंगे। आप हो सकता है कि जिद में आके कोई ऐसा फैसला लें जो आपके घरेलू ऐसा भी हो सकता है कि आप जिद पे आके कोई ऐसा फैसला लें जो आपके घरेलू जीवन को थोड़ा सा परेशानी में डाल सकता है या आपके रिलेशनशिप को नेगेटिव रूप से प्रभावित कर सकता है। यहाँ पर अगर शनि है तो ऐसे में आपके लिए आपका जो सेल्फ इमेज है, आपका जो खुद का पर्सनैलिटी है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है आपके लिए, उसका इम्पोर्टेंस बढ़ जाता है। ऐसे में शनि की दशा में ये निश्चित है कि आपको मान सम्मान मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से आपका मिलना जुलना रहेगा। लेकिन नॉर्मली अगर हम देखें तो शनि थोड़ा सा एकाकीपन अवश्य देते हैं। यहाँ पे अब आपको कन्वर्सेशन में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, बहुत ज़्यादा लोगों से आप शायद ना मिलना चाहें और बहुत ही कम लोगों से, बहुत गिनती के लोगों से आप बातचीत करने को देखेंगे। यहाँ पर शनि स्थित है तो ये आपको राजनीति की तरफ लेकर जा सकता है, आपको अकल्ट में लेकर जा सकता है, आपको स्टडी पर्पज से काफ़ी सीरियस बना सकता है। ऐसे में कोई लीगल मैटर की तरफ भी आप जा सकते हो या कोई लीगल स्टडी की तरफ भी शनि की दशा के दौरान जा सकते हो। इसके अलावा अगर इस प्रकार की स्थिति आपकी लाइफ में ऐसे एज में बनती है जब आप स्टडी नहीं कर रहे हो, जब आप अपना कोई जॉब या बिजनेस कर रहे हो, ऐसे में आपको शनि विदेश से जोड़ सकता है, आपकी मैरिड लाइफ और रिलेशनशिप में सडनली कोई बड़ा बदलाव दे सकता है। इस प्रकार की स्थिति में अगर आपका शनि दशा आने से पहले मैरिज नहीं हुआ तो शनि दशा आने के बाद आपका पार्टनर बहुत अच्छा हो सकता है, वो आपको सपोर्ट करने वाला हो सकता है, लेकिन ओपिनियन के डिफरेंस की वजह से आपको अक्सर जीवन साथी के साथ ठीक से विचारों में मैचिंग नहीं देखने को मिलेगी और ये आपके लिए एक परेशानी का कारण बन सकता है।
इसके अलावा जो मेजर इशू आपको आ सकता है शनि की दशा के दौरान, वो है आपके जीवन साथी की सेहत को लेके। जीवन साथी की जो सेहत है वो आपके लिए बड़ा एक परेशानी का कारण बन सकती है। यहाँ पर शनि का स्थित होना आपको ये दिखाता है कि बार बार आपके जीवन साथी के साथ नोकझोंक होने की वजह से या उनके साथ किसी भी प्रकार की बातचीत या विवाद होने की वजह से आपको आपके कैरियर पर असर ये शनि डाल सकता है। ऐसे में आपको काफ़ी हार्ड वर्किंग बनाते शनि, आपको जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है दूसरे लोगों के प्रति, आपके खुद के प्रति भी या अपने परिवार या जीवन साथी के प्रति, उनको सीरियसली उठाने और उनको सीरियसली पूरा करने के प्रति आपको शनि यहाँ प्रेरित करते हैं। इसके अलावा शनि का सप्तम भाव में होना ये आपको हर काम में लगभग डिले करवाएगा, हर काम में थोड़ा ज़्यादा समय के लिए सोचने के लिए मजबूर करेगा। हो सकता है आप कोई भी प्लान करने जा रहे हो तो आप ज़्यादा समय तक सोचोगे, आप प्लान बहुत लंबा रखोगे। इसके अलावा हमेशा आप कोई इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले रहे हैं या कोई भी बिजनेस का डिसीजन ले रहे हैं तो आपको पेशेंस रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहेगा और निश्चित रूप से ऐसा शनि आपको बहुत ज़्यादा पेशेंस देगा हर काम में। इसी प्रकार से ऐसा शनि आपको रिलेशनशिप में भी बहुत ज़्यादा पेशेंस देने की कोशिश करेगा। सप्तम भाव में शनि है तो अपनी महादशा के दौरान ये बात की प्रबल संभावना है कि आपके ऊपर कोई भी उंगली नहीं उठा सकता, आपको कोई भी ऐसे शक भरी निगाहों से नहीं देख सकता। आप काफ़ी न्यायप्रिय रहेंगे, आप अपना काम काफ़ी ईमानदारी से करेंगे। हाँ, यहाँ पर शनि है तो अपनी दशा के दौरान आपको हार्डवर्क बहुत ही ज़्यादा करना पड़ सकता है। आपको अपनी रेपुटेशन की चिंता, अपने मान सम्मान की चिंता बहुत ज़्यादा रह सकती है और इसके लिए आप कुछ भी करने को रेडी रहेंगे। फिर अगर हम बात करें शनि की दृष्टियों की तो सबसे पहले शनि देखते हैं आपके नाइन्थ हाउस को। नाइन्थ हाउस पर जब दृष्टि पड़ती है तो ये अपनी ही राशि को देखेंगे। ऐसे में आपको आपके लक पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, आपको अपने लक को राइज करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। इसी प्रकार से अगर आप बिजनेस में सक्सेस चाहते हैं तो आपको बिजनेस पे फोकस करना पड़ेगा। साथ ही ये शनि आपको ज़्यादातर फोकस्ड बनाते हैं। यहाँ पर एक जो सबसे बड़ी समस्या आएगी, अगर आप पार्टनरशिप कर लेते हैं तो आप सामने वाले पार्टनर को समझने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में आ जाएंगे। इसी प्रकार से आप अपने जीवन साथी की बातों को भी इजीली नहीं समझ पाएंगे। इसके अलावा शनि की दशा के दौरान आपको ट्रेवल बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी रुझान काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। साथ साथ में ये बात की भी पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है कि आपका जो जीवन साथी होगा वो आपकी तुलना में स्पिरिचुअलिटी में ज़्यादा इंटरेस्ट लेगा। हो सकता है आपका अक्सर कोई विदेश यात्रा या कोई विदेश टूर हो, आपको हायर स्टडीज़ में ये शनि हमेशा सपोर्ट करके चलेगा। साथ साथ में पिता का आपको अच्छा साथ मिलेगा, भले ही आपका पिता के साथ थोड़ा ओपिनियन डिफरेंस रहता हो, लेकिन पिता आपके प्रति काफ़ी सीरियस रहेंगे। इसी प्रकार से शनि की दशा के दौरान आपको आपके गुरुजनों का आशीर्वाद मिलेगा। आपके परिवार के जो बुजुर्ग लोग हैं, जो आपके समाज के बुजुर्ग लोग हैं, उनकी तरफ से आपको सहायता मिलेगी। शनि का नाइन्थ हाउस को देखना, क्योंकि अपने ही घर को देख रहे हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा कुछ आपको नाइन्थ हाउस से एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। जो भी चीज़ें चल रही हैं सिर्फ उनको संभालने पर फोकस करना चाहिए। अब डिपेंड तो ये भी करता है कि आपको शनि की दशा आती कब है, क्योंकि आपकी एज के अकॉर्डिंग भी शनि की दशा आपको अलग-अलग प्रकार के रिजल्ट दे सकती है, जिसकी चर्चा हम वीडियो के अंत में करेंगे।
तो शनि का यहाँ पर नाइन्थ हाउस को देखा जाना, नाइन्थ हाउस पर शनि की दृष्टि होना आपको बहुत कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करना अपने फादर से, आपको अपने बल पे रहना है, आपको अपने खुद के दम पे जो भी करना है वो करना है। साथ साथ में आत्मनिर्भरता आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है जब भी सप्तम भाव के शनि की महादशा आती है। इसी प्रकार से आपको आपके रिलेशनशिप, मैरिड लाइफ और आपको आपके बिजनेस में बहुत ज़्यादा पेशेंस रखना पड़ेगा। इसी तरीके से ऐसा शनि आपको आपके कैरियर के प्रति ज़्यादा से ज़्यादा सीरियस करेगा, क्योंकि शनि कर्म कारक है। ऐसे में आप एक्सपेक्ट करेंगे कि आपका जो जीवन साथी है वो भी आपका फुली सपोर्ट करेगा आपके कैरियर में। उसके बाद शनि देखते हैं आपके लगन को। देखिए लगन को जब शनि देख रहे हैं तो आपको आपकी खुद की जो वास्तविकता है उसका पता लगेगा, आपको वास्तव में आपकी जो क्षमताएं हैं उनका पता लगेगा। साथ साथ में आपको असलियत जब पता लगेगी तो ऐसे में आप बेटर तरीके से अपने आप को और सामने वाले पर्सन को समझ पाएंगे। शनि की दशा के दौरान आपको थोड़ा सा आलस्य आ सकता है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करने की इच्छा तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा आराम करते जाने की इच्छा रह सकती है। शनि की दशा के दौरान आप थोड़े ज़िद्दी हो सकते हैं, लेकिन जो भी आप जिद करेंगे वो एक सही काम के लिए करेंगे। इसी प्रकार से शनि आपको काफ़ी मान सम्मान दिलाएगा, आपको सरकारी क्षेत्र से लाभ दिलाएगा, आपको दूसरे लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा एप्रिसिएशन दिलवाएगा। शनि का उसके बाद एस्पेक्ट रहता है आपके फोर्थ हाउस पर। फोर्थ हाउस पर जब एस्पेक्ट रहता है, यहाँ फैमिली के साथ थोड़ी दिक्कतें शनि क्रिएट करते हैं। हालांकि आप अपनी फैमिली पर उतना ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते कभी-कभी, तो आपके लिए एक परेशानी का कारण बन सकता है अगर आपका शनि इस प्रकार की स्थिति में स्थित है। तो ज़्यादातर आप अपने काम, अपनी सोशल इमेज पर ही ज़्यादा फोकस करेंगे। तो डोमेस्टिक लाइफ को लेकर आपको बेचैनी ही रहेगी या आप असंतुष्ट ही रहेंगे मोस्टली। इसके अलावा शनि का फोर्थ हाउस को देखा जाना आपको आपके घर या आप प्रॉपर्टी वगैरह के मामलों में थोड़ा डिले अवश्य करवा सकता है। अब हम अगर ये देखें कि शनि की दशा आपको कौन से एज पीरियड में आ रही है, देखिए ये दशा अगर आपको मिड एज या लेटर एज में आती हो तो इसका बेनिफिट आप ज़्यादा उठा सकते हैं। अगर आपको बहुत अर्ली एज में ऐसी दशा आ जाती है जब आप एक स्टूडेंट होते हैं तो आपका पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं लगता, लेकिन जो भी काम आप करेंगे वो बहुत ही फोकस्ड होकर करेंगे, बहुत ज़्यादा फोकस रखेंगे काम पे और काम को प्रॉपर तरीके से करेंगे। भले ही आप एक नॉर्मल इंसान की तुलना में थोड़ा ज़्यादा समय लेंगे किसी भी काम को करने के लिए, लेकिन आप हर काम को लगभग परफेक्टली करेंगे। शनि का आपको इस प्रकार से जो स्थिति है देखने को मिलेगा, तो ऐसे में अगर मिड एज में ऐसी दशा आती है, ये आपको ज़्यादा पोटेंशियल देगी किसी भी काम को सुचारू रूप से करने में। इसके अलावा शनि की दशा में आपको हमेशा आशावादी बने रहना है, हमेशा पॉजिटिव बने रहना है। जितना ज़्यादा पॉजिटिविटी आप में रहेगी, जितना ज़्यादा पेशेंस आप में रहेगा, उतना ही बेहतर रहेगा। अब किसी बच्चे को अगर ये दशा आ जाती है तो वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाता है, स्टडी में उतनी रुचि नहीं लेता, हर प्रकार से वो जिद करने लगता है। तो ये जो ज़िद्दी प्रवृत्ति है वो आप में ज़रूर आ जाती है अगर छोटी आयु में ये दशा आ रही हो। अगर मिड एज में ये दशा आ रही हो तो आपको पॉलिटिक्स की तरफ या कोई भी ऐसे सोशल वर्क की तरफ ज़्यादा रुझान शनि दे सकते हैं।
लेकिन अगर आपका शनि की दशा के दौरान मैरिज होता है तो मैरिड लाइफ से मोस्टली आप असंतुष्ट ही रहने वाले हो और पार्टनर से जितना ज़्यादा आप एक्सपेक्ट करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको परेशानी होगी। तो यहाँ पे हम यह भी बोल सकते हैं कि शनि की दशा जब भी आती है आपको सेल्फ डिपेंड होने का प्रयत्न इस दशा के दौरान अवश्य ही करना चाहिए। या तो आप ऑलरेडी सेल्फ डिपेंड होते हैं या शनि की दशा में आप अवश्य सेल्फ डिपेंड हो जाएंगे। अगर आप नहीं होते हैं तो आपके लिए ये बहुत बड़ा परेशानी का कारण बन सकता है। फिर किसी को बहुत लेटर एज में अगर यह दशा आती है तो राजनीति की तरफ या कल्ट की तरफ लेकर जाती है। आपके जीवन साथी को ओल्ड एज में भी काफ़ी ज़्यादा स्वास्थ्य संबंधी इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। तो ये कुछ शनि की दशा के परिणाम रहेंगे जब भी शनि आपके वृषभ लग्न के चार्ट में सप्तम भाव में स्थित हो और इनकी महादशा आपको आ रही हो।